सो हेलो डिफेंस वॉरियर्स, सबसे पहले आप सभी को जय हिंद, नमस्कार। दोस्तों, इंडियन एयरफोर्स की रैली भर्ती को लेकर के जो अपडेट है उसको लेकर के पूरी डिटेल में बात करने वाला हूँ। साथ ही साथ बताऊंगा कि एग्जाम डेट रिवील भी कर दिया गया है। और एक बात और बताना चाहूँगा आप सभी को, यूट्यूब पे एक चैनल है जूनियर डिफेंस अकेडमी, ठीक है, वो नया चैनल है, भाई का है, बहुत अच्छा वीडियो बनाते हैं, बहुत ही सटीक इन्फॉर्मेशन देते हैं, ठीक है। तो कल उन्होंने एक वीडियो बनाया था एग्जाम डेट को कन्फर्मेशन को लेकर के भी कि अप्रैल में आप सभी, सॉरी जुलाई में आप सभी का एग्जाम होगा और नौ से लेकर के नौ जुलाई से स्टार्ट होगा शायद एग्जाम, उन्होंने बताया था। सेकंड वीडियो उनका आया था कि रैली भर्ती को लेकर के, तो जहाँ तक की बात है उनकी, तो वो बात सही है, उनके अकॉर्डिंग सही है, मेरे अकॉर्डिंग भी सही है कि रैली भर्ती आने वाली है। मैंने उन्होंने कल इवनिंग में आप सभी को बताया और डेट भी बताया उन्होंने, लेकिन ऑफिशियली जो notification है वो रिवील नहीं किया गया है, तो वो दिखा अभी नहीं दिखा सकते हैं। तो उन्होंने बताया कि कब से एक अगस्त या सितंबर में आप सभी का notification आएगा रैली भर्ती को लेकर के। तो मैं इसलिए इस रैली भर्ती को मुद्दा बना करके वीडियो अपलोड कर रहा हूँ और आप सभी को यहाँ पे एडवाइस दे रहा हूँ, ताकि बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जो रैली भर्ती में पार्टिसिपेट नहीं कर पाते हैं और उनका इंटेक, उस इंटेक में वो नहीं जा पाते हैं और उनका डेट ऑफ बर्थ जो होता है वो पार चला जाता है, इक्कीस साल से ज़्यादा हो जाता है और वो रैली भर्ती के वजह से एयरफोर्स में सेलेक्ट नहीं हो पाते हैं। तो उनके लिए ये वीडियो और इम्पोर्टेंट है, जिनका लास्ट चांस है उनके लिए तो और ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले उन्होंने बताया था कि रैली भर्ती आ रही है और जुलाई में एग्जाम है, तो उन दोनों बातों को मैं बात कर रहा हूँ। सबसे पहले मैं कल उन्होंने इवनिंग में आप सभी को रैली भर्ती से रिलेटेड वीडियो बनाया था, ठीक है, उन्होंने और पूरी अच्छी तरह से आप सभी को बताया था। और मैंने कल लगभग सुबह में मॉर्निंग में ही आप सभी को एक वीडियो बना करके बताया था कि प्लीज़ इस वीडियो को शेयर करना, आपसे भी नहीं विश्वास हो रहा है तो जाकर के नीचे वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, यानी आप मेरे चैनल पर जाकर देख लेना। उसमें मैंने आप सभी को बताया कि प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो और जहाँ भी आप ऑनलाइन या ऑफलाइन क्लासेज करते हो, जिस टीचर के पास जो एयरफोर्स नेवी एनडीए से रिलेटेड पढ़ाते हैं, उनको बात बोलना कि ऐसे ऐसी की बातें चल रही है कि हम लोग का एग्ज़ाम अगर जुलाई में नहीं होता है या जुलाई में होती भी है, रैली भर्ती कंडक्ट नहीं की जानी चाहिए। भले जहाँ जहाँ रैली भर्ती होता है इंडिया के, जहाँ जहाँ वाई ग्रुप या एक्स ग्रुप के लिए होती है, लेकिन जो इंटेक की जगह पर रैली भर्ती आती है ना, पिछले साल जैसे आया था, वो ऐसा ना होना चाहिए। आ, तो इसको लेकर के मैंने आप सभी को बताया था और आज भी बता रहा हूँ, क्योंकि रैली भर्ती होने से क्या होता है कि जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो पूरी ईमानदारी से नहीं हो पाता है। ऑनेस्टली जो कैंडिडेट एयरफोर्स में जाने लायक होता है, जो उनके एबल होता है, असली एयरमैन होता है, वो नहीं जा पाता है, क्योंकि उनका sixty five seventy seventy five होता है, आ, वो नहीं जा पाते हैं। मैक्सिमम कैंडिडेट ऐसे होते हैं जो नहीं जा पाते हैं, लेकिन बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हो जिनका नाइन्टी नाइन्टी फाइव होते हैं, वो वो तो इंटेक के थ्रू भी जा सकते हैं और रैली भर्ती के थ्रू जा सकते हैं। लेकिन रैली भर्ती में मैक्सिमम ऐसे कैंडिडेट होते हैं जो सच में लायक नहीं होते हैं, उसके एयरफोर्स के लायक नहीं होते हैं, लेकिन उनका मार्क ज़्यादा होता है और वो पार्टिसिपेट कर जाते हैं, क्या करते हैं एयरफोर्स के लिए और रैली भर्ती के थ्रू, और उनका सिलेक्शन ईजी वे में हो जाता है। क्योंकि बिहार, यूपी यहाँ से पर आपको पता होगा कि ट्वेल्थ में जो मार्क होते हैं वो बहुत ही हाई बेसिस पे दिया जाता है, यानी कि यहाँ के नंबर का मेरे ही एक दोस्त है, ठीक है, मेरा दोस्त है गोलू नाम करके, उसका साढ़े चार सौ नंबर, चार सौ बीस पच्चीस नंबर है। अगर वो रैली भर्ती में फॉर्म भरता तो उसका तो ईजिली admit card आ जाता, बट लायक अगर वो प्रिपरेशन करे इंटेक की तो वो कहता है कि हमसे इंटेक एयरफोर्स का इंटेक का एग्जाम हमसे नहीं निकलेगा। उन्होंने एयरफोर्स का दो बार एग्जाम भी दिया था वाई ग्रुप का, नहीं निकला था। तो इसके बेसिस पे मैं कह रहा हूँ कि सब ऐसे कैंडिडेट ऐसे नहीं होते जिनका 400 प्लस मार्क होता है सिर्फ वही एयरफोर्स में जाते हैं, जिनके 300 350 नंबर होते हैं, 250 270 280 होते हैं, वो भी एयरफोर्स में जाते हैं और वो इंटेक के थ्रू जाते हैं, उनके लिए यही एक रास्ता है। अगर उसी में क्राइटेरिया ला दिया जाए कि 90 प्लस वालों को लेंगे तो ये सही नहीं होगा, किसी भी तरह से ये सही नहीं हो सकता है। तो इसी बात को लेकर के मैं विचार विमर्श करने के लिए आया हूँ आप सभी के साथ। तो रैली भर्ती अगर आ जाती है तो एक और मौका बहुत सारे कैंडिडेट का चला जाएगा, मैक्सिमम कैंडिडेट का चला जाएगा, और उनका डेट ऑफ बर्थ जो होगा वो 21 साल से ज़्यादा हो जाएगा तो वो फॉर्म नहीं भर सकते हैं। सो प्लीज़ आप सभी से रिक्वेस्ट है कि ज़्यादा से ज़्यादा अपने टीचर्स के पास ये वीडियो शेयर करें, क्योंकि मैं भी एक स्टूडेंट ही हूँ। आप सभी के लिए जो भी मैं एडवाइस देता हूँ वो अपने अकॉर्डिंग देता हूँ और बहुत ही सटीक इन्फॉर्मेशन देता हूँ। तो भाई जो जुनून डिफेंस अकेडमी वालों की बात रही, उन्होंने सही बताया आप सभी को, मैंने भी बताया था कि रैली भर्ती आ जाएगी अगर आप सभी आवाज़ नहीं उठाओगे तो। तो प्लीज़ ये इंटेक जब भी हो, अप्रैल में, सॉरी जुलाई में हो या अगस्त में हो, सितंबर में हो, अक्टूबर में हो, नवंबर में हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन इंटेक टू जो आने वाली है ना, उसकी जगह पर रैली भर्ती ना आनी चाहिए, ठीक है, उसकी जगह पर रैली भर्ती ना आनी चाहिए। इंटेक जैसे ऑनलाइन एग्जामिनेशन होता है वैसे ही होना चाहिए, उसकी जगह पर रैली भर्ती नहीं आनी चाहिए। बस यही बता, बताना चाहूँगा आप सभी को। सो इसके लिए आप सभी को क्या करना होगा, सभी को वीडियो बनाना होगा, सभी को एक साथ आना होगा और इस तरह की बातें करनी होगी। तो बात यही रही, अब एग्जाम की बात रही, स्टार 2021 जो पोस्टपोन्ड हुआ था, अप्रैल में एग्जाम था उसका, 19 अप्रैल से, तो उसका एग्जाम की बात रही तो जहाँ तक कि मेरे अकॉर्डिंग मैं बता दूँ, मैंने शुरू से ही सबसे पहले का वीडियो मेरा जा कर के देख लेना, विश्वास नहीं होता है तो फिर आप जा कर के कमेंट करने लगते हो, तो सबसे पहले का वीडियो देख लेना। मैंने कभी नहीं बोला है कि जुलाई में आप सभी का एग्जाम नहीं होगा, मैंने बताया जुलाई में एग्जाम होगा। मैंने ये भी बोला नाइन्टी परसेंट चांस मैंने बताया, मैंने दस परसेंट बताया कि जुलाई में एग्जाम नहीं होगा। जुलाई में एग्जाम होने के नाइन्टी परसेंट चांसेज है। अगर नहीं भी होते हैं जुलाई में एग्जाम तो कोई इशू नहीं। मैं इसलिए बता रहा हूँ आप सभी को कि आप सभी मोटिवेट रहो। अगर मैं बता दूंगा आप सभी को कि सितंबर में एग्जाम होंगे, अगर रियली में बता दूंगा कि सितंबर में एग्जाम होंगे आ, तो क्या क्या होगा, आप सभी प्रिपरेशन ढीले पड़ जाओगे। भाई मैक्सिमम कैंडिडेट ऐसे होते हैं जो एग्जाम डेट को लेकर के ही प्रिपरेशन करते हैं, उसी का टारगेट रख करके। अगर मैं बता दूं जुलाई में है तो आप सभी अच्छे से प्रिपरेशन करोगे, सितंबर में बता दूंगा तो प्रिपरेशन सही से नहीं कर पाओगे। इसलिए जुलाई का टारगेट लेकर के चलो, जो होना होगा। अगर जुलाई में एग्जाम नहीं होती तो प्रिपरेशन तो आप सभी का तगड़ा रहेगा ना, आप सभी रेडी रहोगे। अगर जुलाई के बाद अगस्त में ही एग्जाम ले ले कहीं तो आप सभी तैयार रहोगे और आप सभी एग्जाम में अच्छे मार्क ऑब्टेन करके आओगे। तो ये आप ही के फ़ायदा के लिए मैं बताता हूँ। तो जुलाई का अभी टारगेट लेकर के चलना। और बात रही नेक्स्ट इंटेक की, तो ये आप सभी का फ्यूचर का सवाल है, एयरफोर्स में जाने का सवाल है, वर्दी का सवाल है। तो इसके लिए तो आप सभी को कुछ न कुछ मेहनत करना पड़ेगा, तो वीडियो शेयर करना पड़ेगा, बाकी कुछ नहीं है। और नहीं होता है वीडियो शेयर कर सकते हो तो आप अपने छोटा सा चैनल तो आपके नाम का होगा, ईमेल आईडी से लॉगिन किए होंगे, उस पर आप जाकर के एक वीडियो क्लिप बना देना, airforce rally bharti नहीं आनी चाहिए, ये वो फलना चिलना, तो भी काम चल जाएगा। तो ये होनी चाहिए, क्योंकि हम भी सोच रहे हैं, मेरा भी, मैं इस बार एयरफोर्स का फॉर्म नहीं भरा हुआ था, क्योंकि मेरा पूरा टारगेट था कि पूरी तरह से अच्छी तरह से प्रिपरेशन करूँ और नेक्स्ट वैकेंसी जब आएगी तो मैं उसमें फॉर्म भरूँ, और उसमें हंड्रेड परसेंट मुझे बिलीव था कि मैं उसमें क्वालिफाई करूँगा और फाइनल मेरा सिलेक्शन आ जाएगा, इंटेक जो नेक्स्ट इंटेक आने वाली थी और उसमें हो जाएगा। लेकिन अगर रैली भर्ती आ जाती तो मेरा मार्क कम है, मैं कभी मैं भी मेरा admit card नहीं आएगा और मैं रैली भर्ती में पार्टिसिपेट नहीं कर पाऊँगा। सो ये मेरे लिए भी कहीं ना कहीं दुख की बात होगी। सो प्लीज़ ऐसे बहुत सारे कैंडिडेट हैं इंडिया में, लाखों कैंडिडेट हैं, तो उनकी हेल्प करना आप सभी, इसके लिए वीडियो को शेयर करना, बाकी का कुछ नहीं है। रैली भर्ती को लेकर के जो भी डाउट होगा कमेंट करना, बाकी का बैड कमेंट मत करना। तो तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।